katho_upanishad द्वितीय अध्याय द्वितीय वल्ली। पूर्वे कादश द्वारमज स्या वक्र चेतसा अनुष्ठाय न शोचति विमुक्तश्च विमुच्यते एतद्वै तत्। शुद्ध अंतःकरण वाले अजन्मा आत्मा का यह शरीर ग्यारह द्वारों वाला है। उस शरीर से यथा योग्य काम लेने वाला आत्मा शोक नहीं करता और उसी शरीर से विमुक्त होने से मनुष्य मोक्ष लाभ करता है। यह वही आत्मा है जिसके विषय में तुमने जिज्ञासा व्यक्त की थी। हंस शुचिष द्वसुरांत रिक्षस दहोता वेदिषद तिथिर दुरो णसेत निषदर सहत सद्योम सद अब्जा गोजा ऋतजा अद्रिजा ऋतम बृहत। जो विशुद्ध परमधाम में रहने वाला हंस अर्थात स्वयं प्रकाश पुरुषोत्तम है, वही अंतरिक्ष में निवास करने वाला वसु है। शरीर रूपी घरों में रहने के कारण वह अतिथि है। यज्ञ की वेदी पर स्थित करा हुआ अग्नि स्वरूपा तथा उसमें आहुति डालने वाला होता है। समस्त मनुष्यों में रहने वाला श्रेष्ठ देवताओं में रहने वाला है। वही सत्य में रहने वाला और आकाश में रहने वाला है। जल, पृथ्वी, पर्वतों में अनेक रूप से प्रकट होने वाला वही परम सत्य है। ऊर्ध्वं प्राणम उन्नयत्यपानं प्रत्यगस्यति मध्ये वामन मासीनम विश्वे देवा उपासते। जब वही जीवात्मा योगाभ्यास में संलग्न होता है तब प्राणवायु को वह ऊपर की ओर रोकता है और अधोद्वार में चलने वाली अपान वायु को पेट में फेंकता है। उस समय नित्य प्रशस्त जीवात्मा की सारी इंद्रियां सेवन करती हैं। अर्थात जिस प्रकार संपूर्ण प्रजा राजा की आज्ञा का पालन करती है, उसी प्रकार योगाभ्यास प्राणायाम करने वाले मनुष्य की समस्त इंद्रियां उसके वश में रहती हैं। अस्य विस्त्रय समानस्य शरीरस्थस्य देहिना देहाद्व्यमुच्यमानस्य किमत्र परिशिष्यते एतद्वै तत्। शरीर के स्वामी शरीर में रहने वाली इस आत्मा के शरीर से निकल जाने पर और शरीर को छोड़ देने पर शरीर में पीछे क्या रह जाता है? कुछ भी नहीं। अतः जिसके निकल जाने पर शरीर में कुछ भी शेष नहीं रहता, हे नचिकेता, वही आत्मा है। न प्राणेन नापानेन मर्त्यो जीवति कंचन इतरेण तु जीवन्ति यस्मिन्नेता वुपाश्रितो।
कोई भी मनुष्य ना तो प्राण से जीता है ना अपान से, अपितु मनुष्य उससे जीता है जिसके आश्रय से ये दोनों शरीर में रहते हैं और वह आत्मा है। हंत त इदं प्रवक्ष्यामि गुह्यं ब्रह्म सनातनम यथा च मरणं प्राप्य आत्मा भवति गौतम। हे गौतम नचिकेता, अब मैं तुम्हें एक और गुप्त भेद सनातन ब्रह्म का बताऊंगा और यह एक यह बताऊंगा कि आत्मा का मरने के बाद क्या होता है, अतः तुम उसे ध्यानपूर्वक सुनो। योनि मन्ये प्रपद्यन्ते शरीरत्वाय देहिना स्थाणु मन्ये अनुस्यन्ति यथा कर्म यथाश्रुतम। यमराज बोले, हे नचिकेता, बहुत से मनुष्य तो अपने अपने कर्म और अपने अपने ज्ञान के अनुसार मनुष्य आदि की योनियों में जाते हैं और जो लोग अति निकृष्ट पाप करने वाले हैं वे वृक्षादि स्थावर योनियों को प्राप्त होते हैं। स एष सुप्तेषु जागृतिर् कामं कामं पुरुषो निर्मिमाणः तदेव शुक्रं तद्ब्रह्म तदेवामृतमुच्यते। तस्मिन् लोका श्रिता सर्वे तदुनात्येति कंचन एतद्वै तत्। परंतु यह जो अंतर्यामी प्रत्येक कामना की पूर्ति के लिए सब पदार्थों का निर्माण करता और प्रमाद आलस्य रूपी निद्रा में सोते हुए जीवों में जागता रहता है, वही अमृत रूप शुद्ध ब्रह्म है। उसी के आश्रित सारे लोग ठहरे हुए हैं। उसके नियमों का कोई उल्लंघन नहीं कर सकता। यह वही परमात्मा है जिसके संबंध में तुमने प्रश्न किया था। अग्निर्यथैको भुवनं प्रविष्टो रूपं रूपं प्रतिरूपो बभूव एकस्था सर्वभूता अंतरात्मा रूपं रूपं प्रतिरूपो बहिश्च। जैसे अग्नि विद्युत रूप से संसार के सब पदार्थों में प्रविष्ट होकर उस पदार्थ के रूप में ही दिखाई देती है, इसी प्रकार वह एक सबका अंतरात्मा ईश्वर सब पदार्थों के अंदर और बाहर विद्यमान है। जिस प्रकार विद्युत सभी पदार्थों में रहते हुए भी सबके पृथक है, इसी प्रकार ईश्वर सभी पदार्थों में विद्यमान होते हुए भी सबसे पृथक है। वायुर्थेको भुवनं प्रविष्टो रूपं रूपं प्रतिरूपो बभूव एकस्था सर्वभूतांतरात्मा रूपं रूपं प्रतिरूपो बहिश्च।
जैसे वायु संसार के सब पदार्थों में प्रविष्ट होकर उन सभी पदार्थों का रूप धारण कर लेता है, इसी प्रकार सबका साक्षी एक ईश्वर प्रत्येक वस्तु में विद्यमान होते हुए भी उनसे पृथक है। सूर्यो यथा सर्वलोकस्य चक्षु न लिप्यते चाक्षुषै बाह्य दोषै एकस्था सर्वभूता अंतरात्मा न लिप्यते लोक दुखेन बाह्य। जैसे सारे संसार को दिखाने वाला भी सूर्य आँखों के दोषों से लिप्त नहीं होता, इसी तरह सबको साक्षी एक ईश्वर बाहर के लोक दुख से लिप्त नहीं होता। सूर्य यद्यपि लोकालोक सरों को प्रकाशित करता है, परंतु लोक के दोष उसमें नहीं आते। ऐसे ही ईश्वर भी सब जगत में व्यापक है, व्याप्त है, परंतु उसमें जगत के दोष नहीं आते। एको वशी सर्वभूत भूत अंतरात्मा एकम रूपम बहुधा यह करोति तदात्मस्थम ये अनुपश्यन्ति धीरा तेषां सुखम शाश्वतम नेत्रेषाम। जो परमेश्वर एक सबका नियंता और सारे चराचर जगत का साक्षी है, वही एक प्रकृति को बहुत प्रकार से रचता है, अर्थात उसी की स्वाभाविक इच्छा से प्रकृति में अनेक परिणाम होते हैं। जो बुद्धिमान भक्त लोग उस जगदीश्वर को अपनी आत्मा में व्याप्त देखते हैं, उन्हीं को अविनाशी सुख मिलता है, दूसरों को नहीं। नित्यो नित्यानाम चेतन श्रेतनानाम एको बहुनाम यो विदधाति कामान तमात्मस्थम ये अनुपश्यन्ति धीराः तेषां शान्तिः शाश्वती नेतरेषाम। जो प्रभु अनित्य पदार्थों में नित्य अविनाशी है और जो ज्ञानियों के भी ज्ञान का दाता है, जो चराचर वस्तुओं के बीच में एक अखंड है और अनंत जीवों के कर्मों को फल को देने वाला है, उस परमेश्वर को जो ज्ञानी जन अपनी आत्मा में देखते हैं, उन्हीं को सदा रहने वाली शांति मिलती है, दूसरों को नहीं। तदेदिति मन्यते अनिर्देश्यम परम सुखम कथम तु तद्विजानीयम किमु भाति विभाति वा। यह सुनकर नचिकेता बोले, हे आचार्य, ब्रह्मवेशा लोग जिसे प्रत्यक्ष से उंगली द्वारा नहीं दिखा सकते कि वह ब्रह्म ऐसा है और फिर भी उसे अनिर्वचनीय परम सुख मानते हैं, तो मैं ऐसे ब्रह्म को कैसे जानूं? क्या वह प्रकाश का कारण है अथवा प्रदीप के तुल्य स्वयं प्रकाशक है?
न तत्र सूर्यो भाति न चंद्र तारकम नेमा विद्युतो भांति कुतो अयम अग्नि तमेव भांतमनुभाति सर्वं तस्य भासा सर्वमिदं विभाति। यमराज ने कहा, हे नचिकेता, उस परमेश्वर को सूर्य, चंद्रमा, तारे और बिजलियां प्रकाशित नहीं कर सकते, तब भला यह अग्नि उन्हें क्या प्रकाशित करेगा? वास्तव में उन्हीं के चमकने पर सारा विश्व चमकता है, उन्हीं की ज्योति से यह सारा जगत दीप्त हो रहा है। वह तो प्रकाश स्वरूप है, सभी का प्रकाश वही है। इति द्वितीय अध्याय द्वितीय वल्ली समाप्त।